कक्षा दसवीं पास करने के बाद आपका कोई फ्रेंड बोलेगा कि चल भाई अपन आर्ट्स लेते हैं, कोई बोलेगा साइंस लेते हैं, आपके टीचर आपको अलग अलग चीज़ सजेस्ट करेंगे। कोई बोलेगा भाई एग्रीकल्चर में बहुत स्कोप है यार, अपन Class 11th में अपन एग्रीकल्चर लेते हैं, नहीं यार अपन डॉक्टर बनेंगे, अपन एक काम करते हैं अपन बायो लेते हैं, यार अपन को इंजीनियर बनना है, अपन को आई I T N बनना है, अपन लोग को मतलब कि अपन को आई I T का एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, अपन को नीट का एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, तो अपन एक काम करते हैं मैथ्स से लेते हैं, यार अपन को कलेक्टर बनना है यार, अपन क्या ले यार, अरे मुझे टीचर बनना है यार, मैं क्या कौन सा विषय लूँ, ग्यारहवीं क्लास में कौन सा विषय लूँ, अरे एक काम करता हूँ, मेरे सारे के सारे दोस्त लोग साइंस ले रहे हैं, मैं भी साइंस ले लेता हूँ, अरे यार मेरा, मैं जिसको पसंद करता हूँ, मैं जिसको लाइक करता हूँ, मेरी जो गर्लफ्रेंड है वो तो यार आर्ट्स ले रही है, मैं साइंस लूँगा तो सारा लफड़ा बन जाएगा। आप लोग के मन में तरह तरह के प्रश्न उठते होंगे अभी, और स-, उठना स्वाभाविक है। आज से छः, छः सात साल पहले, आज से हम सात आठ साल पहले, है ना, जब मैं ग्यारहवीं में गया था, हमारे मन में भी ये सब प्रश्न उठा करते थे, ठीक है। तो मैं अमन साहू आप सभी का टीचर, ठीक है, ठीक है, अमन साहू आपके अमन भैया आज आपको पूरा समाधान करेंगे कि आपको ग्यारहवीं क्लास में कौन सा विषय लेना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए, आप अभी पढ़ाई करके आप यहाँ तक पहुँच चुके हो, ठीक है। आपने अभी 10th class आपने यहाँ पर क्रैक कर चुका है, ठीक है, 10th class आपने यहाँ पर क्रैक कर चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर आपके सामने पांच रास्ते हैं। पहला रास्ता ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है और पांचवा ये है। एक रास्ता है आपका मैथ्स से लिया जाए, मैथ्स से लेकर के आगे की पढ़ाई किया जाए। दूसरा बायो, बायो लेकर पढ़ाई करा जाए। तीसरा आर्ट्स लेकर पढ़ाई किया जाए, या फिर कॉमर्स लेकर पढ़ाई की जाए, या फिर एग्री कल्चर लेकर पढ़ाई किया जाए, या फिर class 10th के बाद हम यहाँ पर आईटीआई कर ले, या हम class 10th के बाद पॉलिटेक्निक कर ले, पॉलिटेक्निक कर ले, है ना, पॉलिटेक्निक कर ले। आपके इतने ऑप्शंस होते हैं, ठीक है, इतने ऑप्शंस आपके पास यहाँ पर होते हैं 10th class के बाद। अब मेरी बात समझना, कितने रास्ते आप, आप और हर रास्ता आपको अलग जगह पर ले जाएगा, अलग आपका मंजिल पर लेकर के जाएगा, ठीक है। और आपको बिल्कुल सोच समझ के निर्णय लेना है, और बिल्कुल मैं यहाँ पर आप लोगों को विस्तार से बताऊंगा और बिल्कुल बारीकी से समझाऊंगा कि आपको कौन सा विषय लेना चाहिए। देखो अब मेरी बात सुनो, हर इंसान का जीवन अलग होता है, हर इंसान की ज़िंदगी अलग होती है। और ये बात बता रहा हूँ, कोई सब्जेक्ट ना अच्छा होता है और ना ही कोई सब्जेक्ट बुरा होता है। सारे विषय में फुल स्कोप है। मेरे कई सारे दोस्त जिन लोगों ने अभी आईटीआई किया है वो लोग भी अभी जॉब में हैं। मेरे कई सारे दोस्त जिन लोगों ने पॉलिटेक्निक किया है उन लोग की भी अभी माइनिंग में जॉब लग चुकी है, वो लोग भी माइनिंग सरदार बन चुके हैं, वो लोग भी अच्छा खासा कर रहा है। मेरे जिन दोस्तों ने एग्रीकल्चर लेकर के पढ़ा है उनमें से कई सारे दोस्त लोग कृषि विभाग में बहुत अच्छी ऊंचाइयों पर पहुंच गए हैं। किसी लोगों की और कई लोगों ने अपना वो बीज भंडार खोल लिया है, सब सेटल्ड है। मेरे कई सारे दोस्त जिन लोगों ने कॉमर्स लिया है वो लोग भी एमबीए वगैरह कर रहे हैं, है ना। जिन लोगों ने आर्ट्स लिया है उनमें से कई सारे लोग अभी टीचर बन चुके हैं, कई सारे लोग अभी उसमें U M P P S C exam निकाल चुका है, कई सारे लोग के, के, केंद्र के टीचर बन चुके हैं। जिन लोगों ने बायो लिया है, कई, कई, कई सारी लड़कियां जिन लोगों ने बायो लिया है वो लोग मेरे साथ पढ़ने वाली कम से कम बता रहा हूँ पंद्रह से बीस लड़कियाँ, और उनमें से कई लड़के जिनको मैंने पढ़ाया हूँ उनमें से कम से कम चार से पाँच लड़कियाँ अभी नर्स बन चुकी है, गवर्नमेंट नर्स, तीस से पैंतीस हज़ार रुपये महीने की पेमेंट वो लोग झेल रही है। कई सारे लोग मतलब कि नीट का एग्जाम भी क्वालिफाई कर चुके हैं, डॉक्टर की तैयारी कर रहा है। कई सारे बंदे जिन लोगों ने मैथ्स से लेकर के पढ़ाई किया है वो लोग भी अच्छे आगे अपनी, अपनी फील्ड में अच्छा आगे कुछ कर रहे हैं। तो सारे सब्जेक्ट अच्छे हैं, आप किसी सब्जेक्ट को गलत मत बोलिए, किसी सब्जेक्ट को आप सही मत बोलिए। और कभी भी किसी से पूछो तो ये मत पूछो कि हमको कौन सा विषय लेना है। सुनो, एक कहावत है, सुनो सबकी, सबकी सुनो, लेकिन करो मन की, जो आपका मन कहता है आपको करना वही काम है। सबसे पूछो कि भाई ये रास्ता कहाँ जाता है, इस रास्ते पे चलूंगा तो क्या मंजिल मिलेगी, इस रास्ते पे चलूंगा तो क्या मंजिल मिलेगी, इस रास्ते पे चलूंगा तो क्या मंजिल मिलेगी, इस रास्ते पर जाऊंगा तो आगे क्या स्कोप है, इस रास्ते पर जाऊंगा तो आगे क्या स्कोप है, इस रास्ते पर जाऊंगा तो आगे क्या स्कोप है। सुन लिया आप लोगों ने सबकी, अब आपको पूरा जानकारी हो चुकी कि भाई इस रास्ते पे जाऊंगा तो जबलपुर पहुंचूंगा, इस रास्ते पे जाऊंगा तो ग्वालियर पहुंचूंगा, इस रास्ते पे जाऊंगा तो नागपुर पहुंचूंगा, इस रास्ते पे जाऊंगा जम्मू कश्मीर पहुंचूंगा। सुन लिए, पूछ लो कि किस रास्ते पर कौन-कौन सी कठिनाई आने वाली है, कितना पैसा लगेगा आगे कोर्स करने में, क्या-क्या खर्चा होने वाला है, क्या-क्या खर्चा नहीं होने वाला है, आगे स्कोप है या नहीं, पूरी जानकारी ले लो, सबसे पूछ लो, सुन लिए सबकी। अब करो वही जो तुम्हारा मन कहता है। सुनो सबकी और करो मन की। जो आपका दिल बोलता है, जो आपका मन बोलता है, आपको वही काम करना है। किसी कहा सुनी पे नहीं करना है कि मेरे भैया ने बोल दिया साइंस लेना है तो मैं साइंस ही लूँगा, मेरी अम्मा ने बोल दी कि आर्ट्स ले तो आर्ट्स ले लूँगा। भाई क्यों, लाइफ तुम्हारी है, खुद सेल्फ डिसीजन लेना सीखो। मैं अब और जैसे कि और अक्सर बता रहा हूँ, जैसे कि मैं मेरा क्लास ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स सब्जेक्ट था, तो मेरे से कोई पूछता क्या लेना, तो भाई जो इंसान जो सब्जेक्ट लेके पढ़ता है ना वो आपको वही सजेस्ट करेगा। आर्ट्स वाले बंदे से पूछोगे वो आर्ट्स सजेस्ट करेगा आपको, साइंस वाले से पूछोगे वो आपको साइंस सजेस्ट करेगा।
या फिर कोई इंसान कुछ काम ना कर पाए, जैसे किसी इंसान ने ज़बरदस्ती उसको उसको आर्ट्स दिलवा दिए, उसको प्रेशर बना दिया आर्ट्स लेने का, और पछता रहा है मेरे को साइंस लेना, वो आपको साइंस सजेस्ट करेगा। हर इंसान आपको सत्रह चीज़ बताएंगे, सुनो सबकी और करो वही जो आपका दिल बोलता है, जो आपका मन बोलता है। अब सब्जेक्ट लेते समय आपको दो बातों का विशेष ध्यान देना है। पहला, आपको बनना क्या है, आपको क्या बनना है, और दूसरा, आपका इंटरेस्ट किसमें है, आपका इंटरेस्ट किसमें है, आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में आपको यहाँ पर डिसाइड करना है। अब कई सारे बच्चे लोग मुझे बोलते सर हमारा इंटरेस्ट गणित में है, हमको गणित अच्छी लगती है, हमको केमिस्ट्री अच्छी लगती है, हमको विज्ञान अच्छा लगता है, लेकिन हमको कलेक्टर बनना है। तभी कलेक्टर बनने के लिए क्या पढ़ना पड़ता है? भूगोल, अर्थशास्त्र, इतिहास, ये सारे विषय पढ़ना पड़ता है। तो कई सारे बच्चे लोग का इंटरेस्ट है कलेक्टर बनने में, लेकिन उनको पढ़ना दूसरे विषय है। कई सारे लोग का इंटरेस्ट होता है किसमें, इंटरेस्ट दूसरी चीज़ में और बनना कुछ है। तो दोनों में से क्या देख के बना जाए? मान चलो कि आपका इंटरेस्ट है गणित में, आपको गणित अच्छी लगती है, लेकिन आपको बनना है क्या, टीचर बनना है, लेकिन और टीचर के एग्जाम में गणित की उतनी वैल्यू नहीं है आपको, है ना। और कई सारे बच्चे लोग ऐसे होते हैं जिनको बनना तो क्या है डॉक्टर, लेकिन उनको उनको गणित बिल्कुल, उनको विज्ञान बिल्कुल नहीं बनता है, बायो बिल्कुल समझ में नहीं आता, किस चीज़ में ध्यान दिया जाए। तो मेरे, अब मैं आपको अपना अनुभव बता रहा हूँ, जो इंटरेस्ट होता है ना, इंटरेस्ट ये हम पैदा कर सकते हैं। जैसे कि मैंने Class 11th में मैंने मैथमेटिक्स लिया, अपना बता रहा हूँ मैं, और क्लास में फर्स्ट आया। Class 12th में मैंने मैथमेटिक्स लिया, Class 12th में मैथ्स में मेरा 97 नंबर है और टॉपर रह चुका हूँ मैं Class 12th का, और मेरा 90% है Class 12th में, 90 से एक कम मतलब, है ना, उतना मेरा परसेंट है, ठीक है, 90%, 90 मान लो, 89 90 एक ही बात है ना, उतना मेरा परसेंट था, ठीक है, 12th class में। अब मुझे गणित में बहुत इंटरेस्ट है, फिजिक्स में बहुत, फिजिक्स में मैं एक्सपर्ट, केमिस्ट्री में भी मैं एक्सपर्ट हूँ, इंग्लिश में भी एक्सपर्ट हूँ, हालांकि बोल बस नहीं पाता हूँ, बाकी अंग्रेजी समझ पूरी लेता हूँ, समझा भी देता हूँ, ठीक है। अब जैसे ही मैं Class 12 से निकला, फिर मेरा, मैंने सोचा मन को बनना क्या है, इंजीनियर? नहीं यार, इंजीनियर वाला ढेर नल्ले लोग पढ़े, और फीस देखो तो सारा हाई फाई फीस है, लाखों करोड़ों रुपए, मतलब लाखों रुपए कॉलेज वाले लूट लेते हैं, नॉलेज कुछ मिलता नहीं है। डॉक्टर, यार डॉक्टर बनने के लिए नीट निकालना पड़ेगा, नीट कैसे निकाल लेंगे अपन, बहुत टफ एग्जाम है नीट का एग्ज़ाम। तो सर बायो तो अपन ने लिए नहीं है, अब करें तो क्या करें। फिर मैंने सर्च किया यूट्यूब पे सबसे बड़ी नौकरी, फिर मेरा इंटरेस्ट आया कि यार अमन तो कलेक्टर बनना है। अब आपको क्या बनना है, मान चलो मुझे कलेक्टर बनना है। अब कलेक्टर बनने के लिए गणित बिल्कुल नहीं पढ़ना, विज्ञान बिल्कुल नहीं पढ़ना। कलेक्टर बनने के लिए क्या पढ़ना पड़ता है? कलेक्टर बनने के लिए आपको इतिहास पढ़ना पड़ता है, भूगोल पढ़ना पड़ता है, राजनीति पढ़ना पड़ता है, आर्ट्स वाले विषय पढ़ना पड़ता है। तो फिर मैंने क्या करा, आर्ट्स की किताब बुलवाया, और फिर आर्ट्स की किताब पढ़ा, तो पहले मुझे बहुत बोर लगता था आर्ट्स पढ़ना पढ़ाना, अब मुझे मज़ा आने लगा आर्ट्स पढ़ने में। अरे भाई राजनीति होती, वो इंदिरा गांधी, वो जवाहरलाल नेहरू, अंग्रेज लोग को धड़ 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 गोली मार दिए। अरे संविधान की ये धारा ऐसी होती है, किसी ने अपराध कर दिया, किसी ने बलात्कार कर दिया, चोरी डकैती के लिए कौन सी सजा होती है, भूगोल पृथ्वी कैसे बनी, ब्रह्मांड कैसे बना, सूरज कैसे बना, चंद्रमा कैसे बना। जब पढ़ा मैंने आर्ट्स को तो मुझे तो अब गणित से ज़्यादा आर्ट्स में मजा आने लगा। तो निष्कर्ष ये निकला फिर मेरा मन, भाई ये जो इंटरेस्ट होते हैं ना वो हम खुद पैदा कर सकते हैं। आप ये मत बोलो कि मुझे मुझे आर्ट्स बोरिंग लगती है, भाई तब तुम पढ़ोगे ना, पढ़ना शुरू करोगे ना तो ऑटोमेटिक तुमको उसमें मजा आने लग जाएगा, है ना। तुम बोलते हो मुझे गणित बोरिंग लगती है, आप गणित करना शुरू करोगे ना ऑटोमेटिक आपको गणित करने में मजा आने लग जाएगा। इंटरेस्ट हम खुद पैदा करते हैं, कोई माँ के पेट से इंटरेस्ट लेकर के नहीं आता है। आपको ढोलक बजाने में इंटरेस्ट नहीं है, आप मंडल के साथ बैठना चालू कर दो, ऑटोमेटिक आपको इंटरेस्ट आ जाएगा। इंटरेस्ट हम खुद पैदा कर सकते हैं अपने मन में। कई लोग, मुझे तो पहले पढ़ाई में भी इंटरेस्ट नहीं था एट्थ क्लास तक, टेंथ क्लास में जबकि टॉपर रह चुका हूँ मैं नाइन्टी परसेंट, गणित में सौ में से नाइन्टी फाइव नंबर। इंटरेस्ट हम खुद पैदा कर सकते हैं, इंटरेस्ट हम खुद पैदा कर सकते हैं। तो मेरा मानना यह है कि आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है ये देख के सब्जेक्ट मत लो कि यार मेरा गणित में इंटरेस्ट है तो मैं गणित लेके पढ़ूँ, नहीं। आप, मैं अपना बता रहा हूँ, लेकिन आप सुनो सबकी करना आप अपने मन की, ठीक है। आप, आप, आपको अपना खुद डिसीजन खुद लेना है। आप क्या बनना चाहते हो आप वो देख करके आप सब्जेक्ट चॉइस करो। मेरा मानना यहाँ पर यही है। जैसे टीना डाबी की हम बात करें, आप हर कोई जानता है टीना डाबी के बारे में, कलेक्टर रह चुकी, कलेक्टर अभी बनी है और मुस्लिम शादी कर ली थी, इस कारण और फेमस हो गई थी। टीना डाबी ने Class 11th में साइंस ले लिया और दो महीने साइंस लेने के बाद उसने अपना गोल डिसाइड किया कि मुझे कलेक्टर बनना है, मुझे आईएएस अधिकारी बनना है। तो फिर उसने क्या सब्जेक्ट ले लिया, उन्होंने फिर Class 11 में फिर सब्जेक्ट चेंज करके उसने आर्ट्स करवा लिया। अब कई सारे लोग जो डॉक्टर बनना चाहते हैं, जिनको डॉक्टर बनना है, जिनको एमबीबीएस करना है, मुन्ना भाई एमबीबीएस, जो लोग एमबीबीएस करना चाहते हैं, जो लोग डॉक्टर बनना चाहते हैं, वो लोग क्या करते हैं, अब मेहनत लगती है देखो अब, लेकिन मेहनत सब में अलग अलग है। सबसे कम मेहनत कहाँ लगती है मालूम तुमको? सबसे कम मेहनत और ज़्यादा परिणाम, सबसे कम मेहनत लगती है भैया आर्ट्स में। आर्ट्स में अगर आप कोचिंग नहीं भी करोगे, आर्ट्स में अगर कहीं आप पढ़ने नहीं भी जाओगे, <coughs> आप आराम से आर्ट्स लेकर के आप अच्छा कर सकते हो, ठीक है। आर्ट्स, आर्ट्स वाले टीचर बन सकते हैं, हर चीज़ बन सकते हैं आर्ट्स वाले। आर्ट्स वाला बंदा सिर्फ डॉक्टर नहीं बन सकता है और आर्ट्स वाला बंदा इंजीनियर नहीं बन सकता है, बाकी उसको छोड़ के वो सब कुछ बन सकता है।
और मेहनत बहुत कम लगती है, आप स्कूल जाओ नहीं जाओ सब बराबर रहता है, ठीक है। और आप पेपर के एक महीने पहले भी पढ़ोगे, पंद्रह दिन पहले पढ़ोगे तो आप आर्ट्स लेके आराम से आप बारहवीं क्लास में टॉप भी कर सकते हो। अगर आपको बारहवीं क्लास में अगर आपको एमपी टॉपर बनना है, अगर आप बता दो बारहवीं क्लास में हम पूरे मध्य प्रदेश में पहला स्थान लेकर के आए, आप बारहवीं क्लास में बहुत नाम कमाना चाहते हो, बता रहा हूँ भोंदू से भोंदू लड़का भी जिस जो दसवीं क्लास में पूरा बेल रह चुका है, वो भी आर्ट्स लेकर के आराम से कक्षा बारहवीं में टॉपर टॉप कर सकता है। वो बहुत ईजी है, बहुत बहुत आसान है आर्ट्स। आप पढ़ोगे आपको ही समझ में आएगा। और आर्ट्स की चीज़ प्रैक्टिकल लाइफ में होती भी है। आप जब पढ़ोगे ना कि यार कार्यपालिका क्या होती है, विधायिका क्या होती है, नेता लोग क्या काम करते हैं, कोर्ट सिस्टम क्या होता है, आपको मज़ा भी आएगा पढ़ने में, आपका जनरल नॉलेज भी बढ़ेगा, उसमें बेनिफिट है। लेकिन अगर कोई बंदा अगर मैथ्स से लेता है, अगर किसी बंदे ने मैथ्स ले लिया तो मैथ्स में, मैथ्स वाले को सबसे बड़ा बेनिफिट यहाँ पर यह होता है कि इधर के, इधर के जितने भी फील्ड होती है ऑल टोटल मैथ्स वाला कर सकता है। तो मैथ्स वाला कलेक्टर भी बन सकता है, मैथ्स वाला, मैथ्स वाला कॉमर्स का, कॉमर्स का कोर्स भी कर सकता है, एमबीए भी कर सकता है, मैथ्स वाला एग्रीकल्चर से बीएससी भी कर सकता है, मैथ्स वाला पॉलिटेक्निक भी कर सकता है, मैथ्स वाला आर्ट्स के पूरे काम कर सकता है। मैथ्स वाला के लिए हर रास्ते खुले होते हैं। और मैथ्स वाला इंजीनियर भी बन सकता है। और मैथ्स से लेकर के जब इंसान पढ़ता है, मैं बता रहा हूँ, जब मेरा ट्वेल्थ क्लास में मेरा मैथ्स था, मैथ्स से लेकर पढ़ने से फायदा क्या होता है, देखो पहली, पहली बात, अगर आप मैथ्स लोगे ना तो उस मैथ्स के लिए आपको टीचर कर रहे हो ना भैया पढ़ाने वाले। और रियलिटी बता रहा हूँ, मैथ्स में मेरा सौ में से 97 नंबर है। आपको कम से कम तीन कोचिंग लगना पड़ेगा। एक घंटा आपको फिजिक्स की कोचिंग करना पड़ेगा, एक घंटा आपको केमिस्ट्री कोचिंग करना पड़ेगा और एक घंटा आपको मैथमेटिक्स की कोचिंग करना पड़ेगा। और इतनी मोटी मोटी किताबें होती है, इतनी मोटी मोटी किताब होगी। और बता रहा हूँ, जब आप मैथ्स से लेके पढ़ोगे ना, और अगर आपने हल्के में लिया कि यार पेपर के पास में पढ़ लेंगे, जैसे टेंथ क्लास में आप लोगों ने पेपर के पास पास पढ़े हो, वीडियो बन रहा है ना, आप लोगों ने टेंथ क्लास में पेपर के पास पास पढ़े हो, अगर आपने ये हरकत, अगर आपने कब की, अगर आपने मैथ्स लेने के बाद आपने ये हरकत कर ली कि हम पेपर के पास पास पढ़ेंगे तो आपका फेल होना निश्चित है। कई सारे लड़के लोग चाव में चुल्ले में आकर के मैथ्स ले लेते हैं और कोचिंग तक ज्वाइन नहीं करते। तो गवर्नमेंट स्कूल में उतनी अच्छी पढ़ाई नहीं होती है, मेरे को रियलिटी पता है, जो सच है मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। उन लोगों ने और पेपर के पास पास उन्होंने ट्वेंटी क्वेश्चन उठा के पढ़ लिए, पूरे नहीं पढ़ गए, पूरे फेल हो गए। मैथ्स ले, मैथ्स में मेहनत लगती है, मैथ्स में आप 99 बना सकते हो, लेकिन बच्चों मैथ्स मेहनत काम है। और जब आप मैथ्स लोगे और जब आप लगन से पढ़ते हो रोज पाँच पाँच दस दस घंटे, आपके सोचने का पावर, आपकी समझने की क्षमता, आपकी क्रिएटिविटी बहुत खतरनाक तरीके से आपकी इंक्रीज होती है। अगर मान चलो, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, अभी एक एग्ज़ाम हुआ है, उस एग्ज़ाम का नाम है teaching job, T E A C H I N G, teaching job. Teaching job मतलब इस, इस एग्ज़ाम को निकाल, इस, इसका नाम था M P TET, M P TET, M P TET 2022। ये जो टीचिंग जॉब वाला एग्जाम है एमपी टेट 2022, ठीक है, टीचिंग जॉब वाला जो एग्जाम है एमपी टेट 2022, ये वाला जो एग्जाम है, अगर इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के बाद इंसान क्या बनते हैं, टीचर बनते हैं। और इसमें अधिकतर ऑल टोटल चीज आर्ट्स की पूछी जाती है। लेकिन इस एग्जाम को मैंने भी दिया, मतलब साइंस वाले बंदे ने भी दिया और आर्ट्स वाले बंदे ने भी दिए। मैंने बिना पढ़े इस एग्जाम में 109 अंक लेकर के आया, हाईएस्ट नंबर रहा मेरे अपने एरिया में। और जो ऐसे बंदे जो लोग आर्ट्स लेकर के पढ़े थे और जिन लोगों ने 12वीं क्लास में एमपी में टॉप किया था, बहुत सारे लोग हैं। और, और कई सारे लोग जो लोग ने खूब आर्ट्स के टॉपर रह चुके थे। एक लड़की उसके उन लोग किसी किसी को तो 60 नंबर भी नहीं आ पाए, किसी के 60 नंबर भी नहीं आ पाए। कारण क्या है? क्योंकि आर्ट्स लेकर के पढ़ के इंसान परसेंट तो बना लेता है, लेकिन उसका माइंड का उतना डेवलप्ड नहीं हो पाता है, क्योंकि आर्ट्स लेने के बाद इंसान ढंग से पढ़ता नहीं है, बल्कि रट्टा लगाता है और उतने अच्छे टीचर नहीं मिल पाते। मैं अपने एरिया का बता रहा हूँ, आपके एरिया में अगर आर्ट्स के अच्छे टीचर हो, अच्छा जड़ से समझाने वाले, खैर मैं तो आपको पढ़ाई दूंगा, क्योंकि आर्ट्स में इंसान क्रिएटिविटी तरीके से सोचता नहीं है। मैथ्स में आपको सोचना पड़ता है, केमिस्ट्री में दिमाग लगाना पड़ता है, इलेक्ट्रॉन यहाँ से घुस रहा है, वहाँ से निकल रहा है। इसलिए क्या होता है कि जब बंदा मैथ्स से लेकर के पढ़ता है तो उसकी दस दस घंटे पढ़ने की उसकी हैबिट बन जाती है। अगर आप मेरे सामने अपने क्लास में कोई आर्ट्स वाले बंदे को लाकर खड़ा करो, वो मुझसे मुँह, मुँह चबरी भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि उनका माइंड उतना विकसित नहीं हो पाता है, क्योंकि वो, वो उतनी मेहनत करना नहीं पड़ता। उन लोग को एक घंटे बस कोचिंग करना पड़ता है। यहाँ पर आप तीन तीन चार चार घंटे आप कोचिंग करते हो। मैथ्स से लेने के बाद आप तीन तीन चार चार घंटे आप लोग क्या करते हो, कोचिंग करते हो, आप लोग क्लासेस ज्वाइन करते हो, आपको बहुत पढ़ना पड़ता है। और हमको एक बेनिफिट यहाँ पर ये मिल जाता है मैथ्स वाले बंदे को, जैसे मुझे बेनिफिट ये मिला कि मैं हर फील्ड में जा सकता हूँ, मैथ्स वाला बंदा हूँ तो मैं कलेक्टर भी बन सकता हूँ, मैं आ, मैं आ, आर्ट्स वाले, आर्ट्स वाला बंदा जो कर सकता है मैं वो सारे काम कर सकता हूँ। जो बंदा एग्रीकल्चर वाला कर सकता है वो, वो काम मैं सारे कर सकता हूँ। जो बंदा कॉमर्स वाला कर सकता है, एम बी ए जो भी कर सकता है वो सारे काम मैं कर सकता हूँ, क्योंकि मैं कौन सा वाला हूँ, मैं मैथ्स वाला हूँ। लेकिन जो आर्ट्स वाला बंदा है वो इंजीनियर नहीं बन सकता, वो डॉक्टर नहीं बन सकता। एक डिफॉल्ट यहाँ पर ये रहता है। लेकिन आर्ट्स लेने के बाद भी बहुत स्कोप रहता है। आर्ट्स लेने में बेनिफिट कब है? अगर आप आर्ट्स लेते हो 11वीं क्लास में तो और, और आप अगर पूरी पूरी किताब पढ़ते हो, अगर आप पूरा पूरा पढ़ते हो बारीकी से कि कार्यपालिका क्या होती है, जे क्या होता है, वो क्या होता है, और अगर आपको सही टीचर मिलते पढ़ाने वाले, जैसे मैं तो पढ़ाऊंगा ही आर्ट्स वाले को, तो आपको आर्ट्स लेने में बहुत बेनिफिट है। आर्ट्स, आर्ट्स लेने में अगर आप मेहनत करते हो तो आपको बेनिफिट मिलेगा। और आर्ट्स का सबसे बड़ा बेनिफिट यहाँ पर यह है कि गधा से गधा बच्चा भी हो जिसको कुछ नहीं आता है, तो वो भी अगर आर्ट्स लेकर के पढ़ेगा तो वो आराम से एमपी टॉप कर सकता है। और अगर वो उसने अपने माइंड की क्रिएटिविटी बढ़ा लिया, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैथ्स बेहतर है, आर्ट्स से, आर्ट्स भी बेहतर है। कई सारे लोग ऐसे भी जिन लोगों ने आर्ट्स लेकर के पढ़ाई करे हैं, देखो अब बता रहा हूँ, देखो बेनिफिट किसको मिलता है। कई बार कई सारे बंदे ऐसे मिल जाएंगे जो जिन लोगों ने मैथ्स लिए है और इंजीनियर करे और बेरोजगार घूम रहा है और उधर आके फिर खेती बाड़ी कर रहा है। कई सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे। और कई सारे अभी बता रहा हूँ, अभी परसों भी बता रहा हूँ, हमारे गांव में, हमारे मतलब हमारे शहर में छः लोगों की नौकरी लगी और छः के छः Art's वाले थे। अब कैसे लग गई उनकी जॉब? क्योंकि उन लोगों ने Art's से संस्कृत लेकर के करा था और संस्कृत में ज़्यादा लोग करते थे नहीं, तो उनको स्कोप मिल गया और वो लोग खला-, खटाक से टीचर बन गए। अब जनान चालीस पचास हज़ार रुपये महीने की वो पेमेंट झेलेंगे, ठीक है। तो Art's लेने का बेनिफिट आपको यहाँ पर ये मिल जाता है कि Art's लेने से आपका जनरल नॉलेज बढ़ेगा। और आप लोग को एक बात और बताना चाहता हूँ, सरकारी जॉब के लिए अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हो कि हमको सरकारी नौकरी करना है, तो चाहे आप चपरासी हो, चपरासी से लेकर के कलेक्टर बनने तक आपकी जो 11th और 12th class की जो मैथ्स है वो काम नहीं पड़ती है। 11th और 12th class में आप लोग जो अवकलन समाकलन पढ़ोगे वो उतना काम नहीं पड़ेगा। देखो मैं आ, आ, डिसीजन आपको करना है कि आपको लेना क्या है, ठीक है। इसके बाद हम बात करें बायो की, तो बायो लेने वाला बंदा डॉक्टर बनता है। एक सबसे बेस्ट, अगर आप चाहते हो कि हमारे लिए पूरे रास्ते खुले रहे, तो सबसे अच्छा काम ये होता है कि आप मैथमेटिक्स ले लो और बायो को एडिशनल करवा लो क्लास 12th में। क्या बोला मैंने? आपने मैथ्स सब्जेक्ट ले लिए और बायो को आपने एडिशनल करवा लिए, उससे क्या होगा, जो पढ़ने वाले बच्चे मैं उनकी बात कर रहा हूँ, अगर आपने मैथ्स ले लिया और बायो को अगर आपने एडिशनल करवा लिया, तो बायो एडिशनल करवाने से ये होगा कि अब आप इंजीनियर भी की फील्ड में जा सकते हो 12वीं के बाद, और 12वीं के बाद आप डॉक्टर की फील्ड में भी आप जा सकते हो 12वीं क्लास निकलने के बाद। यहाँ पर आपको बेनिफिट यहाँ पर आपको ये मिलने वाला है, ठीक है। और सबसे बड़ा बेनिफिट आपका यहाँ पर यही रहेगा। इसके बाद जो कॉमर्स वाले बंदे होते हैं, अगर आपको बिजनेस मैनेजमेंट में जाना है, अगर आप लोग को एमबीए करना है, बीसीए करना है, अब कई सारे लोग क्या सोचते हैं, यार हम तो करोड़पति बनेंगे, हम तो अरबपति बनेंगे, हमको तो नौकरी वोकरी नहीं करना है, हमको तो बिजनेस करना है, हम बिजनेस करने के लिए कॉमर्स लेंगे। तो मेरी बात सुनना, कई सारे बंदे ऐसे मिल जाएंगे जो पांच भी फेल है और आज बिजनेस करके अरबों खरबों रुपए कमा रहा है। और कई सारे बंदे ऐसे मिल जाएंगे जिन लोगों ने कॉमर्स लेकर के पढ़ाई करे है, एमबीए करे हैं और पूरे सब चीज़ करे, लेकिन उनको बिजनेस करते नहीं आता है। लाखों करोड़ों रुपए बाप को डुबा दिए है, बर्बाद कर दिए, घर को कंगाल बना दिए। तो बिजनेस, तो किताबी ज्ञान अलग होता है। आप ये मत सोचो ना कि हम कॉमर्स लेके पढ़ेंगे तो हम बिजनेस करके अरबपति बन जाएंगे, मुकेश अंबानी बन जाएंगे, ऐसा नहीं। ये दुनियादारी का ज्ञान से इंसान बिजनेस बनता है।
तो अगर आप इस गलत फहमी में हो कि हम बिजनेस करने के लिए कॉमर्स ले रहे हैं, तो इस चीज़ को निकाल देना। आप आर्ट्स लेके बिजनेस कर सकते हो, साइंस लेके बिजनेस कर सकते हो और बायो लेके बिजनेस कर सकते हो। कॉमर्स लेकर के आप बिजनेस करना उतना कुछ नहीं हो पाता, ठीक है। बिजनेस का ज्ञान अलग है और इधर किताबी ज्ञान अलग होता है, ठीक है, ये अलग ज्ञान है ये, ठीक है। एग्रीकल्चर में बहुत स्कोप है, कॉमर्स में बहुत स्कोप है, ठीक, कॉमर्स वाला बंदा में बहुत स्कोप है, एग्रीकल्चर में बहुत स्कोप है। कॉमर्स एग्रीकल्चर में क्या स्कोप रहता है बच्चों? एग्रीकल्चर में आपका स्कोप यहाँ पर ये रहता है कि एग्रीकल्चर की जब वैकेंसी आती है ट्वेल्थ, तो आप उसमें जल्दी आप उसका सिलेक्शन हो जाता है। आप बीज भंडार खोल सकते हो, बहुत सारे स्कोप होते हैं, पशुपालन में आप जा सकते हो, बहुत सारे विभाग होते हैं, आप पशु चिकित्सक बन सकते हो, आप मत्स्य चिकित्सक बन सकते हो, बहुत सारे होते हैं। इसमें भी आजकल बहुत स्कोप देखने के लिए मिला है और हमारा एरिया आजकल खेती बाड़ी वाला ही है, ठीक है। इसके बाद अब जो बंदे लोग चाहते हैं कि यार हमको जल्दी से जल्दी हमको जॉब लगना है, हमको ज़्यादा पढ़ाई लिखाई नहीं करना, हमको जॉब लगना है, तो दसवीं के बाद क्या होता है, एक आईटीआई होता है, एक कोर्स होता है आईटीआई, आईआईटी में समझ लेना आईटीआई। दसवीं के बाद दो साल का आईटीआई का कोर्स होता है, इसके बाद आपको कहीं पर भी प्राइवेट जॉब लग जाती है। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप दसवीं के बाद अगर आपने आईटीआई कर लिया तो उसके बाद फिर आपकी पढ़ाई लिखाई थोड़ी दूर हो जाती है और फिर बारहवीं क्लास निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है, बारहवीं में पास होना, क्योंकि आप पढ़ाई से हट जाते हो। तो मैं सजेस्ट ये करूँगा कि आप थोड़ा सब्र खा लीजिए, आप बारहवीं कर लीजिए और बारहवीं करने के बाद अगर फिर आईटीआई आपको करना हो तो आप उसके बाद में आईटीआई कर लीजिए। एक कोर्स और होता है, उसको छोटा इंजीनियर बोलते हैं, उसको बोलते हैं पॉलिटेक्निक। ठीक है बच्चों, तो आज की वीडियो में इतना ही। और एक बात यहाँ पर और सुनना मेरी बात, आप जो भी सब्जेक्ट लो, जो मैं दो चीज़ पढ़ाऊंगा आप लोग को, मैं पहला पढ़ाऊंगा आपको मैथ्स। जो कोई भी बच्चे मुझसे, आपके अमन सर से, जिसको आठ साल का एक्सपीरियंस है पढ़ाने में, छः सात साल का ना, मुझसे अगर आप लोग मैथ्स पढ़ना चाहते हो, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, और अगर आप ग्यारहवीं क्लास में अगर आप मैथमेटिक्स सब्जेक्ट लेते हो तो आपको यूट्यूब पर सर्च करना है Bhartiya, B H A R T I Y, Bhartiya Sher, Bhartiya Sher eleventh, eleventh science, S C I E N C science. जैसे आप सर्च करोगे भारतीय शेर इलेवेंथ साइंस, तो आपको जो मेरा चैनल मिलेगा उस पर मैं मैथ्स और बायो की क्लास लूँगा और आपको सर्च मारना है। और जो बंदे आर्ट्स लेकर के पढ़ेंगे तो आपको सर्च करना है Bhartiya Sher eleventh arts twelfth arts. तो एक चैनल है उसमें ग्यारहवीं और बारहवीं क्लास की मैं आर्ट्स पढ़ाऊँगा, मैं खुद आपको यहाँ पर पढ़ाऊँगा, ये दो चीज़ें, ठीक है। और जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे तो वैसे वैसे नए चैनल बनते जाएंगे, आप लोग को पूरा मंजिल तक पहुँचाऊँगा मैं, ठीक है। इसी के साथ साथ जो बच्चे लोग साइड इनकम करने के लिए यूट्यूब वगैरह सीखना चाहते हैं कि हम यूट्यूब से थोड़ा बहुत पैसे कमाएं, और जो लोग थोड़ा बहुत पैसा कमाना चाहते हैं, ऑनलाइन एक वेबसाइट बनाना सीखना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ सीखना चाहता है, तो आपको यूट्यूब पर सर्च करना है यूट्यूब की पाठशाला अमन साहू Bhartiya Sher. तो वहाँ पर मैं यूट्यूब सिखा रहा हूँ कि यूट्यूब चैनल कैसे बनाते हैं, कैसे उस पर काम करते हैं और कैसे हम उससे भी पैसे कमा सकते हैं, उसमें भी हम अपना करियर बना सकते हैं यूट्यूब की। लेकिन यूट्यूब को फुल टाइम लेकर कभी मत चलना, ठीक है। यूट्यूब की पाठशाला अमन साहू भारती सर फुल टाइम भी काम करेगा, लेकिन उसका पैसा हमको इन्वेस्ट भी करना पड़ता है, ठीक है। इसी के साथ साथ जो लोग जीवन में अमीर बनना चाहते हैं और पर्सनालिटी डेवलपमेंट करना चाहते हैं, तो, तो सबसे बेस्ट बता रहा हूँ, Bhartiya Sher बुक रीडर ये चैनल है, इस पर आप जाओगे तो आप लोग को बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिलेगी। इसी के साथ धन्यवाद, जय हिंद जय भारत। ये और इसी चैनल पर आपके इसी तरह के वीडियो आते रहेंगे। धन्यवाद, जय हिंद जय भारत, है ना।